नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत था आप सभी का सुभन क्लासेस में दोस्तों आज की वीडियो सेशन में हम लोग बात करेंगे आपके इनारगैनिक कम्यूस्टी के चैप्टर नमबर 7 चलना है जिसमें आप लोग P-Block के एलिमेंट पढ़ रहे हैं तो 15 और 16 वर के तत्तों को सार्ट्रिक के मातम से याद कर सकते हैं मैंने आपको क्या बताया था फिर कल बाहर आई आंटी तो F-C-L-B-R-I-A-T यहां पे आपका जो है फ्लोरिन फ्लोरिन ब्रोमीन आयोडिन और एस्टर टाइन यह आपका हैलोजन परिवार के तत्तों थे ठीक है इनके सार कन कि प्रिकार से विर्चन होता है निर्मार कि प्रिकार से होता है उनमें कौण कौण से गुण पायें तो यह चीज्ट पढ़ने अंट में दो चीजह एक तो आपका क्लोरिन हो गया और दूसरा आपका है रोख्लोरिक अरश होते हैं maximum क्या होते हैं यह जो है बनाते हैं ठीक है क्या बनाते हैं मतलब जैसे यह स्वतंत अवस्था में क्या है जैसे आपका क्लोरीन है या फ्लोरीन है या ब्रोमीन है यह मुक्त अवस्था में ऐसे ही नहीं रह सकता या किस प्रकार से रहेगा आड़ू के रूप में रहत जैसे आपका CL2 हो गया, F2 हो गया, BR2 हो गया, I2 हो गया, इस तरीके से जो आई ये इस अवस्था में पाये जाते हैं, तो दोस्तों आज की वीडियो सेशन में हम लोगों को बात करना है, क्लोरीन का विर्चन, ठीक है, किसका विर्चन, क्लोरीन का, CL2 का आप लोग क्या बोलत हैं, ठीक है, तो क्लोरीन का विर्चन आपको पढ़ना है, ठीक है, तो इसका विर्चन हम लोग कई प्रकार से कर सकते हैं, देखिए दोस्तों हम लोग NCRT को फालो करेंगे, क्योंकि आपके बोर्ड एक्जाम में सिर्फ NCRT से ही questions put up होंगे, दूसरी चीज, आप कोई भी ए इस आपका सिर्फ सिर्फ NCRT है, इसी NCRT से जो है, आपके question पूछे जाता है, 98% question बस इसी से रहते हैं, 2% question इदर दर रहता है, तो हमें 2% के लिए मेनाथ नहीं करना है, हमें 98% के लिए मेनाथ करना है, और इसको गेन करना है, ठीक है, तो आईए हम लोग स्टार्ट करते है क्लोरीन का विर्चन, तो जो हमारा दोस्तों क्लोरीन होता है, क्लोरीन को सर्व प्रथम किसने reaction करा करके खो जा था, सैले ने खो जा था, किसने, साइटिस्ट थे, सैले, सैले, साइटिस्ट थे, कब ये 1774 की बात है, कब की बात है, 1774, 1774 में साइटिस्ट सैले ने क्या किया था Hydrocloric amigo किक्रिया मंगनीज आकसाइट से कराई और मैंगनीज आकसाइट से जब उन्होंने Hydrocloric acid किक्रिया कराई थो उन्होंने देखा कि chlorine gesture का निर्मार हो रहा था ठीक है तो उसे उन्होंने chlorine 09 की पासन 1810 कि आसपास सान 1810 कि आसपास एक couitt नहीं होaces with ab Ё하면 atázधिंश me ठीक है पौन इसकी प्रकीत प्रक्रीन का मतलब क्या हुआ इसके रंग के अधार पर इसका नावकरण किया बगें दिया ना फिकहוכ जो都 tribal होता है क्लोरीन क्या है क्लोरीन एक ग्रीक भासा का सब्द है कहां का सब्द है ग्रीक भासा का सब्द है ठीक है कहां का सब्द भी या ग्रीक क्लोरस क्लोरस का मतलब होता है पीला हरित पीला हरित या कहीं कहीं इसको लिखा रहता है हरित पीला क्या लिखा रहता है हरित पीला लिखा गया रहे था ठीक है तो जो क्लोरस का मतलब होता है क्या होता है हरित पीला होता है तो हरित पीला जो क्लोरस सब्द है या ग्रीक भासा का सब्द है और इसी ग्रीक भासा के सब्द के आधार पर क्योंकि ये इसका रंग था ठीक है जो देया पाया गया compound था उसका run कैसा था हरित पीला था इसी वज़ाए से इसको हम लोग गिरीक भासा के chloris सब से जोड़ करके इसका नाम दे दिया किसने साइंटिस्ट डेवी ने कब दिया थाड़ा सो दस में दिया नाम क्या दिया क्लोरीन दिया बासमझ में आई इतनी चीज़ें उम्मीद करते हैं आप सभी को समझ में आ गई होंगी ठीक है तो आईए हम लोग इसका विर्चन पढ़ते हैं विर्चन का पहला तरीका अभ में आपने याउक साइट के साथ कराई थी जब मेंगनीज आउकसाइट के साथ म gevं मेंगनीज आउकसाइट के साथ HCl की क्रिया होती है तो क्या बनता है क्या बनेगा MnCl2 मैगनीज क्लोराइड बनेगा ठीक है इसके अलामा क्या बनेगा इसके अलामा बनेगा Cl2 बनेगा Cl2 के अलामा इसके अलामा क्या बनेगा H2O बनेगा ठीक है तो यह चीजे आपकी बनेंगे यहां पर आप देख रहे हैं 2 chlorine, 2 chlorine, 4 chlorine है, इसलिए आप इधर कर दीजिए 4 HCl, ठीक है, कितना हो गया, 4 HCl, प्लस, यह आपका क्या है, hydrochloric, hydrochloric acid है, ठीक है, यह आपका क्या है, मैगनीम का सिंबल क्या होता है, मैगनीम का सिंबल होता है, म्ग, इसका अतामिक नमबर, 12 उताइ, ठीक है, अच्छा, मैगनीज, यह क्या है मैंगनीज यह क्या है मैंन क्या आपका मैंगनीज है यहाँ पर आपको मैंगनीज क्लोराइड की प्राप तुरे साथ ही साथ आपको क्या मिल ला है क्लोरीन गैस मिल रही है तो आपको बनाना क्या था यही तो बनाना था क्लोरीन गैस ही तो बनाना था बाकी आप ल यहाँ 2 आक्सिजन देख लिजेगा इसको है दो ऊख्यंय उधर बीधाइ है दो क्ट्व Ben यहां से भी आपका हो गया कितना चार क्लॉरी ओर दो कलोरी लिठोan हो गयाो ठीके और एक garnेद यहाँ पर एक मैं यहाँ पर देख लिजå तक एक बार देख लीजिएगा तो इस तरीके से आपका जो है क्लोराइड का पहला तरीका पहला में थर्ड कंप्लीट होता है जिस्में आपका क्या होता ह्सियल्वाड्य ओंक्रिध के के लिए मैंगनी मैंगनी जाug साथ करते हैं तो साथ है आप लोग लेगा यूट है चलिये अब हम लोग कराते हैं नेश्ट आप का विर्चन दूसरा तरीका तो दूसरे तरीक रहे होता है प्को सथ होता है पोक्तैसियम परंगनेट का जो स्छीनम के साथ कराते हैं है आपकि यहां यहां यूजह रहा था वही जो है पर मेंगनेट के साथ ज़ो रहा है जब लोगन क्रिया प्रमेंगनेट के साथ कराते हैं तो हमें क्या प्राप्थ होगा देखें यहां पर एक तो हमें प्राप्थ होगा MnCl2, क्या प्राप्त होगा Magnese Chloride क्या प्राप्त होगा, MnCl2 साथ ही साथ आपको Chlorine Gas बनानी है ठीक है, Chlorine Gas बनानी है अभी आप देख लिए रहा है कि एक तो MnCl2 हो गया दूसरा आपका Chlorine हो गया ठीक है, अब इसके अलामा इसके अलामा अब देखिए आप, यहाँ पर क्या बच रहा आपका Potassium बच रहा है यहाँ पर आपका Oxygen बच रहा है ठीक है, यहाँ पर आपका Hydrogen बच रहा है, तो अब बन जाएगा आपका KCl और Water, भाई, यह K, यह K, इसके Cl से मिल जाएगा, तो क्या बना लेगा KCl बना लेगा KCl और Water बन जाएगा, Water का मतलब H2O बन जाएगा ठीक है, बासमझ में आज़ी दोस्तों तो अब आप लोग इस Reaction को Balance कर लीजिएगा यहाँ आप लोगों के लिए एक Homework है और Reaction को Balance ही नहीं करना है आप Balance करके अपने तक मत रखिएगा, Comment Box में Comment करके बताएगा, लेकिन Live Chat में नहीं, Comment Box में Comment करिएगा, ठीक है, तो इस Reaction को आप लोग Balance करके Comment करके बताएगा, यहाँ पर देखिए हमने बताया कि Potassium per Magnet, यह क्या है आपका यह है आपका Potassium Potassium Per Magnet, ठीक है, यह आपका क्या है, हाइड्रो क्लोरिक आमल है, आपको पता ही है Hydro क्लोरिक आमल है, तो हाइड्रो क्लोरिक आमल है, यहाँ पर जब हमने Potassium per Magnet की क्रिया, हाइड्रो क्लोरिक आमल के साथ कराई, तो मैंगन, जो है हमें MNCl2 मिला, क्लोरिन गैस मिला, साथ साथ Potassium chloride मिला, और Water प्राप्त होता है, तो आप लोग इस reaction को क्या कराएंगे Balance करा लेंगे, उम्मीद करते हैं, ठीक है तो यह विर्चन की जो है, जो नार्मल मेथट था, जिसके माद्यम से इसको बनाया गया, ठीक है, तो यह हो गया, मैंने आपको पहले ही बताया था, 1774 सन में, सहले नामक साइंटिस्ट ने, आपके मैंगनीज क्लोराइड की क्रिया, हाइड्रो क्लोरिक अमलिके साथ कराई, जिसके बाद उनको क्या प्राप्ती हुई, क्लोरीन की प्राप्ती इसी क्यों, तो हरित पीला जो हमने ग्रीक भासा का सब क्लोरस से लिया, और क्लोरस से आधार पर इसका नाम लग दिया क्या, क्लोरीन, बात समझ में आई, तो यह जो दोनों आपके तरीके हैं, विल्चन के, इसका आप लोग एक बार स्क्रीन साथ ले लिजिए, इसके निर्मार का या उत्पादन की विधी, चली दोस्तों, अब हमारा क्लोरीन, निर्मार या उत्पादन की विधी हमें देखना है, तो दो विधी जो आपके स्लेवस में दिया गया है, वह है, पहला एक विद्दुत अब घटन के द्वारा, और दूसरा डेकान विधी के क्लॉरीन का उतपादन तो यह दो चीजें जो यह दो प्रकार है या दो टाइप जो है क्लॉरीन के उतपादन का यह आप में दिया गया है तो हम लोग किस क्लॉरीन का निर्मान कर सकते हैं में duty में CuCl2 लिया जाता है जो कि उत्प्रेरा की रूप में कार करता है इसकी उत्प्रेरा की उपस्तित में हम लोग HCl का क्या कराते हैं oxygen से oxygen कराते हैं कितने temperature पर 703 degree Kelvin temperature पर ठीक है तो हमें किसकी प्राप्ति होती है chlorine और इन гैस की प्राप्ति होती है हमने क्या बताया हमने बताया कि जो आपका HCL होता है इस बताया हम लोग किस से कराते हैं oxygen से कराते हैं oxygen से कराहrica आज तो हमने बताया की oxygen की कि पॉलाइज़ाएक किक लिया किसके साथ लिखा गया है बहुत ही मोटे मोटे साथ सोट तेश्ट डिगरे केलविट कॉम साउथ प्रेड़क्त यूज किया जा रहा है लुटू है जिसका मतलब यहां पर जो होगा यहां पर दो ठीक है तो अगर दो करेंगे यहां पर दो आक्सीजन है तो यहां पर कर दीजिए दो ठीक है तो हो गया चार हाइड्रोजन चार हाइडोजन का मतलब यहाँ पर आप 4 कर दीजिए 4HCl की क्रिया अब जब O2 से के साथ कराएंगे CuCl2 पेड़क की उपस्थित में 730 डिगरी केल्विन पर तो हमें किसकी प्राप्ती होगी क्लोरीन की प्राप्ती होगी अब देखिए कैसे कह रहे हैं कि यहाँ पर आकसी कराण हो रहा है देखिए आकसी कराण के लिए हमने जो प्रीवियस लेक्चर लिए हैं पिछले चैप्टर में बताया था कि आकसी कराण कब होगा जब आकसीजन की संख्या बढ़ जाए या हाइड्रोजन परमार की संख्या घट जाए अब आप लोग देख रहे हैं यहाँ एक हाइड्रोजन से यहाँ पर हाइड्रोजन कितना हो गया जीरो हो गया एक हाइड्रोजन से हाइड्रोजन जीरो हो गया यानि की जो है इस SEL का oxygen की बिजन्स में क्या हो गया आक्सी करण हो गया बात समझ मैं भी या चलिए तो उम्मीद करते हैं आपको पहला डेकान विधी समझ में आया होगा दूसरा है आपका वैदुत अपगटन मतलब electrolysis के द्वारा ठीक है electrolysis के द्वारा मतलब क्या होता है यहाँ पर एलेक्टरिक करण्ट के द्वारा वैदूत प्रवार के द्वारा क्या के दिया जता है हम लोग क्या करते हैं एक तो लेते हैं sodium chloride का जली- Virginia concentrate sodium chloride का जली- vaillian लेते हैं और इसके बाद उसमें क्या करते हैं एक विद्धारा उसमें फ्लो कराते हैं जब उस पे करेंट फ्लो कराएंगे तो जो आपका एन्ने सीजल होगा सोडियम क्लॉराइड होगा इसमें यह सोडियम ख्लॉराइड एक तो यह आपस में क्रिया कर लेते हैं बांड बना लेते हैं और दोई परमाडुक हमने पहले ही बताया है कि जो आपके हैलोजन समू होते हैं इनके तत्त दोई परमाडुक होते हैं इसी लिए जो है आपका यह क्लोरीन क्लोरीन आयन आपस में मिलेंगे तो बना क्या लेगा परमाड़ का चली विलेंगे उससे विद्धारा को प्रवाहिद करेंगे करेंगे जब करेंड को प्रवाहिद करेंगे तो इसका वैल्दुत अब घटन होगा याने कि electrolysis होगी देखिए electrolysis में जब टर्म बोल ला हूँ इसको बहुत ध्यान से सुनिएगा electrolysis या इसी को आप लोग लिसिस भी बोलते हैं इलेक्ट्रो का मतलब जो है यह क्या है इलेक्ट्रिक करेंट से है करेंट से है टिक है और लिसिस का मतलब होता है ब्रेक डाउन का मतलब टूट जाना होता है टीक है तो करेंट की उपस्तित में जो भी आपने लिया है वो हुअ चीज टूट जाती है अपने आइनों में एक तो आप NGCl ले रहे थे तो sodium chloride, sodium और chlorine iron में तूट जाता है इस वज़ा से आपको anode पर chlorine या CL2 gas की प्रापती हो जाती इस प्रकार से आप लोग CL2 या chlorine का उत्पादन कर सकते हैं तो उम्मीद करते हैं आपको इचीज समझ में आई होगी आप लोग इसका एक बार screenshot लीजिएगा मैं हट जा रहा हूँ ठीक है? screenshot उम्मीद करते हैं आप लोगोंने ले लिया होगा अब इसके अलावा इसका क्या बसता है? गुण बसता है chlorine का कुछ गुण भी होगा तो आईए हम लोग इसके गुण की चर्चा कर लेता है साथ ही साथ हम लोग इसके उपयोग की भी चर्चा करेंगे चलिए दोस्तों अब हम लोग कह करते हैं chlorine के गुण देख लेते हैं तो गुण में हमने पहले ही बता रखा है कि जो इसका नाम रखा गया chlorine यह इसकी प्रकृत के आधार पर प्रकृत का मतलब रंग के आधार पर रंग कहां से ग्रीक भासा के सब क्लोरस से लिया गया है ठीक है तो रंग हमने कैसा बताया था हरितपीला बताया था इसी के आधार इसका नाम क्लोरीन रखा गया है तो इसलिए रंग कैसा होगा हरितपी यह किस आवस्था में पाई आती है तो मैंने पहले ही बताया दिया है कि दुरी प्रमाडुक हैं तो गैसियस स्टेट में भी पाया जाते हैं मैंने आपको जब पहले दिन बताया था तो बताया था कि कौन-कौन से गैसियस स्टेट में आता है ब्रोमीन आपका लिक्विड पा कैसी अवस्था होगी ठीक है दूसरा हवा से क्या होता है धाई गुना तक ज्यादा वजंदार होता है भारी होता है और जल में क्या करता है आसानी के साथ घुल जाता है पास मैं जल में क्या करता है आसानी के साथ जल के साथ क्रिया कर लेता है यानि की जल में क्या होगा आसा 49 degree Kelvin इसके अलावा कर हम लोग बात करते हैं तो यह जो है आसानी के साथ द्रवित भी हो जाता है लिक्विफाई भी हो जाता है यह जो है द्रव अवस्था में इस गयस को हम लोग थोड़ा सा प्रेसर और टेंपरिचर देंगे तो किसमें करणवर्ट हो जाएगा द्रव अवस है आसे ही समझेगा जैसे आपका बात को करते हैं तो यह आपका क्या है यह जो trudルク होता यह क्या है जो होता है यह क्या करेगा क्लोरीन के साथ क्रिया करेगा जब यह सोडियम क्लोरीन के साथ क्रिया करेगा तो सोडियम क्लोराइड बनाएगा क्या बनाएगा भई या सोडियम क्लोराइड और यही तो हम बता रहे हैं धात तो यह में धात के साथ क्रिया करके क्वानाता है। क्लोराइडाएन इसके अलाम जो है हम लोग 생겼ि पोतेसीयम के साथ इसके क्रिया करा देते हैं। ठीक तो यह क्या बनाएगा। ट्यूकेशीयल बनाएगा। तो यह भी आपका पोतेसीयम के 1हतहतु के अंतर पाता można यह भी छारी अधातु के अंतरगती आता है इसके अलामा कह रहा है कि यह जो है अधातु के साथ क्रिया करते हैं अधातु यानि कि जब मैंने आपको पहले ही बता रखा था इसमें 15 और 16 वर के तद ऊपर के दोनों याद करिये फासफोरस ठीक है सल्फर यह सब क्या थे भाई यह सब तो अधातु थे तो फासफोरस और सल्फर के साथ क्रिया करके क्या करता है जो है क्लोराइड बनाता है तो आई हम लोग इसकी क्रिया फासफोरस के साथ करा लेते हैं तो फासफोरस मुक्त वस्ता में के करिया कर लेगा भाई कि फासफोरस जू आपका इस तरीके से आप लोग देख रहे हैं कि आपका अधा हुआ है क्रिया करके क्लोराइड बना रहा है ठीक है फास्फॉरस क्लोराइड ट्राइड बना रहा है पेंटा क्लोराइड भी बनता है इसका भई पी CL5 भी बनता है फास्पोरस पेंटाक्लोराइड यह तो फास्पोरस ट्राइक्लोराइड है और बता क्या रहा है अधात के साथ यह है आपका जो क्लोरीन है क्रिया करके क्या बनाता है क्लोराइड बनाता है ठीक तो उम्मीद करते हैं यह धात वाला हो गया यह अधात वाला हो स्थी हाइडोजन से बनाने की और क्या करता क्रिया करके HCL बना लेता है ठीक है जैसे आपका जो है कि यह हाइडोजन हो गया यह क्लोरीन हो गया और यह आपस में क्रिया करेंगे तो क्या बना लेगा HCL बना लेगा ठीक है इसी तरीके से हम बता रहे हैं hydrogen जीक तो कोई भी होगी कि ले लीजिए जैसे आप लोग ले लीजिए C10 H16 बहुत ही popular example आपके जो है NCRT book में लिखा गया है C10 H16 ठीक है जब इसके साथ क्रिया करेगा कौन आपका chlorine तो बनाएगा क्या HCL बनाएगा और carbon बन जाता है ठीक है क्या बनाएगा HCL बनाएगा और carbon बन जाता है तो आप लोग इसको क्या कर लिएगा एक बार balance कर लिजएगा इस reaction को ठीक है तो यह आप लोगों के लिए क्या है homework है तो hydrogen के साथ आप लोग देख रहे है hydrogen युक्तियोगिक है यह hydrogen युक्तियोगिक है इसके साथ क्रिया कर रहा है कौन chlorine बना क्या रहा है HCL बना ले रहा है ठीक है इसके अनावा hydrogen sulfide है H2S के साथ क्रिया कर लेगा H2S के साथ भी क्रिया कर के सके क्या करेगा क्या करेगा क्रिया करेगा तो बनाएगा क्या आप सफर की स्जाएगी नृव यहाँ पर आप क्या कर लिजाएगा दो एसील कर लिएगा महाँ पर सलफर मिल जाएगा आपको ठीक है तो इस प्रकार से हाइड्रोजन युक्तियों को किसी साथ क्रिया करता है तो उम्मीद करते हैं आपको यह चीजें गुण इसके समझ में आये होंगे एक बार इसका स्क्रिंसॉट ले जिए मैं मिटाओ उससे वह उससे पहले ठीक और थंडे ता तंउचारकों के साथ क्रिया करके क्या बनाताा है क्लोरीन बनाता है और हाइपकलोराइट बनाता है ठीक है क्लोराइट से किससे बनाएगा गर्म तरफा सान्द्र छार्कों के साथ किया करके बनाएगा वही पर टण है अब क्या बनाता है महां पर वहां पहरा है आपका हईग क्लोरीट और क्लोरीन क्लोराइड ठिक तो मेद कर थे हैं आप सभी लोगों को यह हगुण इसका समझ में आ आईए हम लोग इसका उपयोग थोड़ा सा देख लेते हैं चलिए दोस्तों जब उपयोग की बात करते हैं तो जो हमारा हम लोग जो पीते हैं जो टंकी का सप्लाई वाला पानी होता है उसमें क्लोरीन डाला जाता है क्यों डाला जाता है एक तो आपका जितनी भी असुदियां वो settled down हो जाए दूसरे जो भी उसमें जीवान हो बैक्टिरिया हो वह किलो जाए नस्ट हो जाए तो मतलब जो टंकी वाला पानी होता है उसको पीने योग बनाने के लिए जीवान रहित बनाने के लिए जो हम लोग क्लोरीन का प्रियोग करते हैं जो आप लोग supply वाला पानी जानते होंगे सहरों में महानगरों में जो supply वाला पानी दिया जाता है नगरपाली का वगएरा में जो बड़ी बड़ी टंकी लगी रहते हैं उसमें chlorine डाला जाता है जिससे पानी को हम लोग क्या कर सके जीवा और रहित बना सके दूसरा जो है हम हम लोग इसका उपयोग कागज और वस्त के विरंजन में करते हैं कलर में करते हैं ठीक है तीसरी चीज़ इसका हम लोग रंजक बना सकते हैं जैसे हम लोग इसकी बात करते हैं तो हम लोग DDT बना सकते हैं ठीक है CHCL3 जिसे आप लोग कलोड़ो फार्म कहते हैं ठीक है CHCL4 ब विभिन्न प्रकार की चीजें बना सकते हैं ठिक इसके अलावा जो है हम लोग ईसका उपयोग विसाली गैस बनाने में भी करते हैं विसाली गैस कौन कौन सी यह जैसे Cocl2 है यह क्या है फासजीन बहुत ही विसाइली होती है हानिकारक होती है जानलेवा हो सकती है तिक इसके अलामा आपका जो है नेक्स्ट है इसको हम लोग अस्रुगैस बोलते हैं, क्या बोलते हैं, अस्रुगैस बोलते हैं, C, C, L, 3, NO, 2, ठीक, यहापका क्या है, अस्रुगैस है, इसके अलावा, C, L, C, H2, C, H2, C, H2, C, L, इसको आप लोग क्या बोलते हैं, इसको आप लोग मस्टर्ड गैस बोलते हैं, क्या बोल इसको हम लोग फासजीन वोलते हैं अपत्य विशाइली गैस होगा है Engineering जो ख्लोडोफाम होता है CSCL 3 यह जो है इसलिए बंद बोतलों में रखा जाता है इसको जो है सीसे के बाटल में रखते हैं प्लास्टिक गैरा में नहीं रखते हैं ठीक क्यों क्योंकि सूर्ण के प्रकास की पस्थित में आक्सीजन के साथ क्रिया करता है तो क्या बना लेता है एक विसयली गैस बना लेता है इसका नाम फाजी होता है बहुत ही हानिकारक होता है दूसरी एक चीज बात करना दोस्तों आप लोगों से आप लोग क्या करते हैं बहुत ही उल्टा सीधा कमेंट करते हैं ठीक है कोई एक है बदमास ठाकूर करके कुछ ठीक तो भाईया आपसे कहना चाहूंगा सुधर जाओ ठीक है यह आपके पढ़ने का समय है अभी पढ़लो जितना पढ़ाया जा रहा है नहीं समझ में आया नहीं पढ़ना है बकवास मत किया करो निकल जाया करो वहाँ पर उल्टा सीधा टिपड़ी मत किया करो ठीक है मैं भी आपको पढ़ा रहा हूं तो बहुत अच्छा लग रहा हूं ठीक है बहुत अच्छे से पढ़ा रहा हूं मैं नहीं चाहता हूँ कि सिर्फ एक या दो बच्चों के चक्कर में साड़े बच्चों का नुक्सान हो ठीक है तो उमीद करते हैं कि आप से आप सुधर जाओगे अगर आज के बाद आपको कुछ फरजी का कमेंट करना है इस चैनल पर मत आना है मेरे वीडियो पर ही आपका स्लेबस है अगर आपको लग रहा होगा थोड़ा सा कुष्ट दायक लग रहा होगा कि नहीं सर परजी की बात करना है मैं आपको वादा करता हूं कि अगले आप पॉंस साल में जैसे ही आप ग्रेशन पास करना इंटर्मिडियेट पास करेंगे इसके बाद अगले बढ़ने के लिए क्योंकि मैने भी met claim के preparation कर राकी है ठीक है मुझे पता है मैं भी प्यšडी का scholar हो और मुझे बहुत अच्छे से पता है कि क्या आपके लिए अच्छी चीजें क्या आपके लिए अच्छी चीजें नहीं हैं तो मैं अपना अपना कुद का experience बता रहा हूं कि आप लोग NCRT को ही फालो करें जीवन में हमेशा आपके लिए पढ़ाई एक आसान तरीका रहेगा बहुत ही आसान तरीके से आप लोग किसी भी टार्गेट को अचीव कर सकते हैं लेकिन अगर आप NCRT नहीं पढ़ोगे इदर उदर की फालतों की भूग जादा पढ़ोगे तो भाई अब बात में आप ही लोग पस्ता होगे मैं नहीं पस्ता हूँगा ठीक है तो इसलिए मैं आपको बड़ा भाई होने के नाते एक सजेशन दे रहा हूँ कि आप लोग NCRT को ही फालो करिए दूसरी चीच अब आप लोग पढ़ाई पर जुट जाएए क्योंकि आप आपके पास बिल्कुल टाइम नहीं बचा है समझ लीजिए कि आपका एक्जाम मुस्किल से तीन महीने की दूरी पर आपसे है तो मैं उमीद करता हूँ कि आप लोग 90 दिन लग जाएंगे अपने जो समय होगा अपने बोड एक्जाम के लिए देंगे और 90 परसंट जो आपका एक एक टार्गेट है उसको एचीव करेंगे ठीक है और इसके बाद अपने समाज का अपने मम्य पापा का अपने घरवालो का अपने रिलेटिब्स का नाम रोसन करेंगे साथ ही साथ सुभाम चैनल क्लासिस को भी आप लोग रोसन करेंगे थैंक्यू